हेलो बच्चों, welcome back to my channel R M study time. आज हम लोग जा रहे हैं class8 का लेसन नंबर सेवन, भारत :मानव संसाधन की exercise करेंगे। और इससे प्रीवियस लेसन की exercise हमने अपलोड कर दी है, अगर उसे आपने नहीं देखा तो उसे आप प्लेलिस्ट में चेक कर लें। साथ ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स भी चेक करके उसे भी देख सकते हैं। साथ ही अदर सब्जेक्ट की भी exercise हमने अपलोड कर दी है, उसे भी आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। अगर video आपको helpful लगे तो प्लीज़ लाइक करें और अगर इस टाइप की वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। सो चलो video स्टार्ट करते हैं। इस लेसन का नाम है भारत :मानव संसाधन। अब मानव संसाधन का क्या अर्थ है? क्योंकि संसाधन का अर्थ यह होता है कि जिनसे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति हो, ठीक है। तो मानव से जब हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करने लगते हैं तो वहाँ पर वह मनुष्य मानव संसाधन बन जाते हैं। तो देखिए इस चैप्टर में हम यही देखेंगे कि जो है मनुष्यों से हमारी कौन-कौन सी आवश्यकताएं पूरी होती हैं। इस लेसन का प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नंबर का है, अनुकूलतम जनसंख्या किसे कहते हैं? अनुकूलतम जनसंख्या किसे कहते हैं? इसका उत्तर है, अनुकूलतम जनसंख्या जनसंख्या की वह स्थिति है जो देश में उपलब्ध भूमि, सुविधाओं एवं अन्य प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव न डालती हो, ठीक है। तो अनुकूलतम जनसंख्या वो होती है जिससे जो हमारी सुविधाएँ हैं या फिर जो हमारे प्राकृतिक संसाधन है या भूमि है उस पर जो अतिरिक्त दबाव ना पड़े और यानी कि ऐसा ना लगे कि बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो गई है, तो उसको ही अनुकूलतम जनसंख्या कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव संसाधन के कौन-कौन से मुख्य घटक हैं? मानव संसाधन के कौन से मुख्य घटक हैं? अब देखिए मानव संसाधन के मुख्य घटक क्या-क्या हैं। इसका उत्तर है, मानव संसाधन के मुख्य घटक हैं आयु, लिंग, साक्षरता, जीवन स्तर इत्यादि। ठीक है, मानव संसाधन के मुख्य घटक हो गए आयु, लिंग, साक्षरता, जीवन स्तर इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के कौन से कारण हैं? अब भारत में देखिए जनसंख्या की दृष्टि से अगर देखा जाए तो भारत हमारा विश्व में दूसरे स्थान पर आता है, यानी कि यहाँ की जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। तो इसके कौन-कौन से कारण हैं यहाँ पर हमें बताना है। इसका उत्तर है, जनसंख्या वृद्धि के मुख्य कारण इस प्रकार हैं। नंबर एक, अशिक्षा। अशिक्षा के कारण भी जनसंख्या वृद्धि हो रही है। नंबर दो, परंपरागत विचार। नंबर तीन, मृत्यु दर में कमी। मृत्यु दर में कमी हो गई है, इसकी वजह से भी जनसंख्या वृद्धि हो रही है। और नंबर चार, जलवायु। यहाँ की जलवायु बहुत अच्छी है जिससे जनसंख्या में वृद्धि हो रही है। और नंबर पाँच है, दूसरे देशों से लोगों का भारत में आकर बसना। ठीक है, बाहर से जो लोग आकर यहाँ पर बस जा रहे हैं उससे भी हमारे देश की जनसंख्या में वृद्धि हो रही है। जैसे बांग्लादेश, नेपाल, भूटान आदि से लोग आकर यहाँ पर बस जाते हैं, रह जाते हैं, तो उनसे भी हमारे देश की जनसंख्या बढ़ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या के वितरण में अंतर क्यों पाया जाता है? अब जनसंख्या के वितरण में अंतर मतलब क्या हो गया इसका?
कि कहीं पर जनसंख्या ज़्यादा है और कहीं पर जनसंख्या क्यों है। यही इसमें उत्तर में हमें बताना है कि ऐसा क्यों है कि कहीं पर जनसंख्या ज़्यादा है और कहीं पर जनसंख्या बहुत कम है। तो इसका उत्तर है, गंगा यमुना के मैदानों में अधिक जनसंख्या निवास करती है क्योंकि वहाँ की भूमि समतल एवं उपजाऊ है। अच्छी जलवायु होने के कारण कृषि भी अच्छी होती है। यातायात की सुविधाएँ एवं बड़े उद्योगों में रोजगार होने के कारण समुद्र तटीय मैदानों में जनसंख्या निवास करती है। न्यूनतम जन घनत्व वाले क्षेत्र राजस्थान के मरुस्थल, हिमालय पर्वत, उत्तर पूर्वी पहाड़ी क्षेत्र एवं मध्य के पठार है। यही कारण है कि जनसंख्या वितरण में अंतर पाया जाता है। ठीक है, तो जो हमारे पर्वतीय क्षेत्र हैं, मरुस्थल हैं, जहाँ पर यातायात की सुविधाएँ नहीं हैं, उद्योग धंधे नहीं हैं, वहाँ पर खेती अच्छी नहीं हो सकती है, वहाँ पर तो जनसंख्या कम निवास करती है। लेकिन जहाँ की जलवायु अच्छी है, जहाँ पर उद्योग धंधे, कल कारखाने हैं, रोजगार है और वहाँ की भूमि भी अच्छी है, कृषि की जा सकती है, तो वहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा निवास करती है। इसी वजह से जनसंख्या वितरण में अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बढ़ती हुई जनसंख्या से हम किस तरह प्रभावित होते हैं? बढ़ती हुई जनसंख्या से हम किस तरह प्रभावित होते हैं? तो इसका उत्तर है, देश की अर्थव्यवस्था और जनसंख्या के आकार में घनिष्ठ संबंध होता है। जो देश की अर्थव्यवस्था होती है और जनसंख्या होता है, इसमें बहुत ही घनिष्ठ संबंध होता है। जब देश में जनसंख्या वृद्धि दर अधिक होती है तब देश आर्थिक दृष्टि से कमजोर हो जाता है एवं प्रति व्यक्ति आय में कमी हो, हो जाती है, जिससे रहन सहन का स्तर गिरता है। अधिक जनसंख्या के कारण कुपोषण, बेरोजगारी, अशिक्षा, संसाधनों का अधिक शोषण, पर्यावरण प्रदूषण आदि समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं। ठीक है, क्योंकि जहाँ पर भी जनसंख्या ज़्यादा है वहाँ की अर्थव्यवस्था हमेशा कमज़ोर रहती है, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि हर चीज़ का जो है बहुत ज़्यादा उपयोग होने लगता है, प्रति व्यक्ति आय में कमी होने लगती है, जिससे जीवन स्तर गिर जाता है और लोगों में कुपोषण, बेरोजगारी, अशिक्षा, ये सब चीज़ें बढ़ जाती हैं। ठीक है, तो बढ़ती हुई जनसंख्या से हमारा जीवन बहुत अधिक प्रभावित होता है। प्रश्न नंबर दो है, सही के सामने सही का चिन्ह एवं गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। जिसमें क है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे कम है, यह गलत है। उत्तर प्रदेश की जलवायु, यहाँ पर मैदानी भाग है, समतल भूमि है, कृषि योग्य भूमि होने की वजह से उत्तर प्रदेश में भारत की सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। अगर भारत में देखा जाए तो सबसे जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो उत्तर प्रदेश है, इसलिए आप इस पर गलत का टिक लगा दें। नेक्स्ट है, औद्योगिक नगरों एवं महानगरों में अधिक जनसंख्या रहती है, यह सही है। जहाँ पर भी उद्योग धंधे ज़्यादा हैं वहाँ पर लोग ज़्यादा रहते हैं। नेक्स्ट है, भारत में जनसंख्या का वितरण समान है, यह गलत है। पहाड़ी क्षेत्र जहाँ की जलवायु अच्छी नहीं है, जहाँ पर रोजगार नहीं है, जहाँ पर जीवन स्तर कठिनाई से व्यतीत होता है, वहाँ पर जनसंख्या बहुत कम रहती है। और जहाँ पर जलवायु अच्छी है, रोजगार अच्छा है और वहाँ पर कृषि योग्य भूमि है तो वहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा रहती है, इसलिए यहाँ पर आप गलत का टिक लगा देंगे। नेक्स्ट है, अधिक जनसंख्या पर्यावरण को प्रभावित करती है, ये सही है। अधिक जनसंख्या होने से पर्यावरण प्रभावित होता है क्योंकि उस प्राकृतिक संसाधनों का अधिक से अधिक उपयोग होने लगता है।
प्रश्न नंबर तीन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें देखेंगे क, विश्व में चीन के बाद सबसे अधिक जनसंख्या डैश की है। विश्व में चीन के बाद सबसे अधिक जनसंख्या भारत की है। भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में दूसरे स्थान पर आता है। नेक्स्ट है, जन्म दर एवं डैश में परिवर्तन होने के कारण जनसंख्या में परिवर्तन होता है। जन्म दर एवं मृत्यु दर में परिवर्तन होने के कारण जनसंख्या में परिवर्तन होता है। नेक्स्ट है, भारत के नगरों में जनसंख्या डैश से बढ़ रही है। भारत के नगरों में जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। क्यों बढ़ रही है? क्योंकि वहाँ पर रोजगार अधिक है, जिसकी वजह से लोग नगरों की तरफ खींचते चले जा रहे हैं। नेक्स्ट है, भारत में स्त्रियों की तुलना में पुरुषों की संख्या डैश है। भारत में स्त्रियों की तुलना में पुरुषों की संख्या अधिक है। सो इस तरह से आप इसे अपनी कॉपी और बुक में फिल कर लें। सो ये इस पूरे चैप्टर की फुल exercise थी। आई होप कि video आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। So it's enough for the day. We will meet again in next video. Thanks for watching this video.